हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग क्लास सेवन का हिस्ट्री का क्वेश्चन आंसर करेंगे। ओके, चैप्टर भी सेवन है और चैप्टर सेवन का नाम सामाजिक परिवर्तन है। तो वीडियो के साथ बने रहिए और कहीं पर दिक्कत होगा तो मुझे आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर करने का कोशिश करूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन आंसर की ओर। देखिए सबसे पहले यहाँ पर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, खाली स्थान को भरना है। क नंबर देखिए, खाली स्थान जाति आधारित सामाजिक व्यवस्था को नहीं मानते थे, तो इसका आंसर हो जाएगा उपमहाद्वीप के कुछ लोग। ओके, उपमहाद्वीप के कुछ लोग जाति आधारित सामाजिक व्यवस्था को नहीं मानते थे। अब देखिए ख नंबर, बारहवीं सदी तक बिहार एवं झारखंड के इलाकों में खालिस्तान का उद्भव हो चुका था, तो इसका आंसर हो जाएगा चेरो। ओके, बारहवीं सदी तक बिहार और झारखंड के इलाकों में चेरों का उद्भव हो चुका था। फिर देखिए ग नंबर, बंजारा एक व्यापारी जनजाति थी। ओके, बंजारा एक, यहाँ पर खालिस्तान की जगह में व्यापारी जनजाति थी भरना है। फिर देखिए घ नंबर, गोंडवाना नामक विशाल वन प्रदेश में खालिस्तान जनजाति रहती थी, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा गोंडवाना। ओके, गोंडवाना नामक विशाल वन प्रदेश में गोंडवाना जनजाति रहती थी। फिर देखिए अंगा नंबर, झारखंड में खालिस्तान प्रकार की जनजातियां पाई जाती है, तो इसका आंसर हो जाएगा बत्तीस। ओके, झारखंड में बत्तीस प्रकार की जनजातियां पाई जाती है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very very important question. Okay, इसको याद रखिएगा, झारखंड में कितना प्रकार का जनजातियां सब मिलता है, तो बत्तीस। ये अभी भी काम आएगा आपको और आप जब कंपटीशन एग्जाम लिखने जाइएगा उस वक्त भी काम आएगा, इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर की ओर। क्वेश्चन आंसर का पहला नंबर देखिए, जनजाति किसे कहते हैं। ओके, जनजाति किसे कहते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा जंगलों एवं सुदूर पहाड़ी इलाकों में बसे छोटे छोटे गांव में एक से अधिक पीढ़ी से साथ में रहने वाले परिवारों को जनजातीय कहा जाता है। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। उसके बाद देखिए सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर का क्वेश्चन है बंजारा कौन थे, तो देखिए बंजारा कौन थे, इसका आंसर हो जाएगा वे लोग जो सबसे छोटे लेकिन सर्वाधिक महत्वपूर्ण खाना बदोश यानी कि घुमक्कड़ व्यापारी थे तथा कारवां यानी बनाकर अनाज, हल्दी, हींग आदि ढोते थे, उनको बंजारा कहा जाता है। एक जगह से दूसरी जगह भटकते रहते हैं। ओके, इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट थ्री नंबर की ओर। थ्री नंबर का क्वेश्चन है जनजातीय समुदाय में बच्चे क्या काम करते थे, तो देखिए जनजातीय समुदाय में बच्चों का क्या काम था, वे क्या काम करते थे दिन भर, तो इसका आंसर हो जाएगा जनजातीय समुदाय में बच्चे प्रायः घरों में सूखते अनाजों को पशु पक्षियों से सुरक्षा करना जैसे छोटे छोटे कार्य करते थे। तो इसे नोट कर लीजिए, बहुत ही आसान है। बच्चे जो घर में अनाज रहता था सूखा हुआ, वो सब अनाज सबका जान, जंगली जानवरों से रक्षा करते थे। इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं फोर नंबर की ओर। फोर नंबर का क्वेश्चन है टांडा। ओके, टांडा किसे कहा जाता था, तो देखिए टांडा किसे कहा जाता था, इसका आंसर हो जाएगा बंजारा अपने परिवारों के साथ एक स्थान से दूसरे स्थान घूमते थे। वे खाद्य पदार्थों का व्यापार करते थे। उनका कारवां टांडा कहलाता था। ओके, तो उनका कारवां को टांडा कहते हैं और पहले भी कहते थे, तो इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं अब फाइव नंबर की ओर। फाइव नंबर का क्वेश्चन देखिए, मध्यकाल में वर्ण आधारित समाज में क्या परिवर्तन आए? तो बताना है कि मध्यकाल में वर्ण आधारित समाज में क्या परिवर्तन आए। तो इसका आंसर देखिए, मध्यकाल में वर्ण आधारित समाज में निम्नलिखित परिवर्तन आए। क नंबर देखिए, वर्णों के भीतर छोटी छोटी जातियां उभरने लगी। ख नंबर, कई जनजातियां और सामाजिक समूहों को वर्ण विभाजित समाज में शामिल कर दिया गया और उन्हें जातियों का दर्जा दिया गया। फिर देखिए ग नंबर, विशेषता प्राप्त शिल्पियों, सुनार, लोहार, बढ़ई और राजमिस्त्री को भी ब्राह्मणों द्वारा जातियों के रूप में मान्यता दी गई। अब देखिए घ नंबर, वर्ण के बजाय जाति समाज के संगठन का आधार बनी। फिर देखिए अंगा नंबर, ग्यारह बारहवीं यानी कि ग्यारहवीं बारहवीं सदी तक आते आते क्षत्रियों के बीच नए राजपूत गोत्रों की ताकत में काफ़ी इजाफा हुआ। तो ये सारों, ये जितना भी सारा पॉइंट है, इन सभी पॉइंट को आप लिख लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट सिक्स नंबर की ओर। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, जनजातियों के बारे बहुत जानकारी क्यों नहीं मिल पाई है? तो बताना है कि जनजातियों के बारे में बहुत अधिक जानकारी नहीं मिल पाती है, क्या कारण है? तो इसका आंसर हो जाएगा, देखिए, जनजातियों के बारे में बहुत अधिक जानकारी नहीं मिल पाई है, इसके निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। तो देखिए कई कारण हो सकते हैं, जैसे क नंबर देखिए, जनजातीय समाज कोई दस्तावेज नहीं रखते थे, वे अपनी परंपरा एवं रीति रिवाजों को मौखिक रूप से कथाओं, कहानियों आदि के रूप में सहेज कर रखते थे। पीढ़ी दर पीढ़ी इसका स्थानांतरण मौखिक ही हुआ करता था। अब देखिए ख नंबर, वे बाहरी लोगों को अपने आवासीय क्षेत्रों में प्रवेश की अनुमति प्रायः नहीं देते थे। फिर देखिए ग नंबर, ये समुदाय प्रायः सुदूरवर्ती इलाकों जैसे घने जंगलों, पहाड़ों, मरुभूमियों आदि में रहते थे, जहां उनसे बाहरी लोगों का संपर्क नहीं हो पाता था। इसी कारण से उनके बारे में अधिक जानकारी नहीं मिल मिल पाती है। ओके, तो इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट सेवन नंबर की ओर। सेवन नंबर का क्वेश्चन है, जनजातीय समुदाय के लोग अपने जीविकोपार्जन के लिए कौन-कौन से कार्य करते थे? यहाँ पर देखिए थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, यहाँ पर प में आकार होगा, प में ओ नहीं होगा। ओके, जीविकोपार्जन, तो बताना है कि जो जनजातीय समुदाय के लोग थे वे जीने के लिए क्या करते थे। ओके, तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा, जनजातीय समुदाय के लोग अपने जीविकोपार्जन के लिए कई तरह के कार्य करते थे, जैसे आखेट यानी कि शिकारी, शिकार, ओके, शिकार करना, खाद्य संग्रहण, कृषि एवं पशुपालन का कार्य करते थे। पुरुष पशुओं के चारे के लिए चरागाह की खोज में रहते हैं।
बर्तन बनाना, झोपड़ी बनाना, टोकरी बनाना जैसे कुछ कार्य स्त्री एवं पुरुष दोनों मिलकर करते हैं। तो इस तरीके से इसका आंसर हो गया। इसे नोट कर लीजिए, इसे याद कर लीजिएगा। अब लोग बढ़ते हैं एट नंबर की ओर। एट नंबर का क्वेश्चन है, जनजातीय समुदाय के लोग एवं दूसरे समाज के लोग एक दूसरे पर कैसे निर्भर थे? तो देखिए एक दूसरे पर कैसे निर्भर थे बताना है। एक्चुअल में ये आज भी होता है। ओके, जनजातीय समुदाय के लोग एक दूसरे पर आज भी निर्भर रहते हैं, हम भी एक दूसरे पर निर्भर रहते हैं हमारे समाज में। तो देखिए इसका उत्तर हो जाएगा, प्राकृतिक संसाधनों पर जनजातियों का एकाधिकार था। जल, जंगल, जमीन से जुड़े ये समाज संयुक्त रूप से इन प्राकृतिक संसाधनों पर अपना नियंत्रण रखते थे। इन संसाधनों का बंटवारा परिवारों के सदस्य के बीच होता था। यह बंटवारा उनके अपने ही नियमों के अनुसार होता था। कभी-कभी उनका बाहरी लोगों से टकराव भी होता था। इनके लिए बाहरी लोग वे लोग थे जो जातीय व्यवस्था को मानते थे, लेकिन इस टकराव से ये अपनी स्वतंत्रता एवं संस्कृति को अक्षुण्ण बनाए रखने में कामयाब रहे। जनजातीय समुदाय एवं दूसरे समाज के लोग एक दूसरे पर निर्भर भी रहते थे। टकराव और निर्भरता के इस संबंध से इन दोनों समाजों में धीरे-धीरे परिवर्तन आया। कुछ क्षेत्रों में कुछ जनजातियां शक्तिशाली एवं प्रभावशाली थी, उनका बड़े इलाके पर नियंत्रण था। ओके, तो इतना आंसर होगा। I think ये लंबा लग रहा है तो आप यहाँ तक लिखिएगा, काफ़ी रहेगा ये यहाँ तक। ओके, यहाँ तक देखिए दूसरे समाज के लोग एक दूसरे पर निर्भर रहते थे, यहाँ तक आप नोट लिखिएगा। नीचे का लाइन को लिखने की जरूरत नहीं है, वो एक्स्ट्रा लिखा हुआ है, इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट आइए चर्चा करें की ओर। अब देखिए नेक्स्ट आइए चर्चा करें का पहला नंबर, मध्यकाल में सामाजिक संरचना में क्यों परिवर्तन हो रहा था? तो बताना है कि मध्यकाल में सामाजिक संरचना में क्यों परिवर्तन हो रहा था। तो इसका आंसर देखिए, मध्यकाल में आई नई जातियां जाति व्यवस्था में शामिल होने लगी थी। यह अर्थव्यवस्था एवं समाज की आवश्यकता बढ़ने के कारण हुई। कई जनजातियों को जाति व्यवस्था में शामिल कर लिया गया। विशेषज्ञ प्राप्त शिल्पलिपियों जैसे सुनार, लोहार, बढ़ई आदि को भी जाति का दर्जा दे दिया गया। वर्ण में भी छोटी छोटी जातियां उभरने लगी। उदाहरण के लिए ब्राह्मणों की कई उपजातियां उभर कर सामने आई। अब वर्ण के स्थान पर जाति महत्वपूर्ण हो गई। ओके, ये हमारा कंप्लीट हो गया आंसर। आप इसे नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जनजातियां प्रायः दुर्गम क्षेत्रों में क्यों रहती थी? तो बताना है कि जो भी जनजाति है दुर्गम क्षेत्र पर ही क्यों रहती थी, घने जंगलों में, पहाड़ियों में छुप छुप कर वे लोग रहते थे, क्यों, क्या कारण है? तो इसका आंसर देखिए, जनजातियां प्रायः दुर्गम क्षेत्रों में निम्न कारणों से रहती थी। पहला नंबर देखिए, क नंबर, वे अपनी परंपरा एवं रीति रिवाजों को बाहरी लोगों से दूर रखना चाहती थी। ख नंबर, वे बाहरी लोगों को अपने आवासीय क्षेत्रों में प्रवेश की अनुमति नहीं देते थे।
देखिए ग नंबर, जनजातियों की अपनी समृद्ध संस्कृति व परंपरा है। इसमें उनकी भाषा, संगीत, कहानियाँ एवं चित्रकारी कला शामिल है। फिर देखिए घ नंबर, ये समुदाय प्रायः सुदूरवर्ती इलाकों में जैसे घने जंगलों, पहाड़ों, मरुभूमि आदि में रहते थे, जहां इनका बाहरी लोगों का संपर्क नहीं हो पाता था। इस तरीके से यही कारण है कि जो भी जनजातियां थी वह प्रायः दुर्गम क्षेत्रों में रहना पसंद करती थी। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। कहीं पर दिक्कत होगा तो मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। और
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें। इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा।
अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class six seven eight nine subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।